हेलो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर हमारे पास है class 9th के मैथ का जो चैप्टर है दूसरा बहुपद, ठीक है। तो इसी को हम लोग हल करने वाले हैं। तो इसका जो प्रश्नावली है 2.1 जो कि यहाँ पर है, ठीक है। तो इसी को हम लोग इस वीडियो में हल करने वाले हैं। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित व्यंजकों में कौन कौन एक चर में बहुपद है और कौन कौन नहीं है, ठीक है। कौन बहुपद है और कौन नहीं है ये चीज़ हमें बताना है। और इसी में कह रहा है कि साथ ही साथ आप कारण भी बताइए, ठीक है। और भी इधर आपका क्वेश्चन है, इधर यहाँ पर ये सारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको हम बारी बारी से हल करेंगे सभी क्वेश्चन को। तो आइए इसको हल करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने क्वेश्चन को नोट कर लिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहला ही है। अब इसमें कह रहा है कि कौन कौन एक चर में बहुपद है। अब ये आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि चर और अचर होता क्या है, ठीक है। तो आइए यहाँ पर छोटा सा चीज़ है, चर और अचर के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। चर और अचर, ठीक। तो देखिए चर जो होता है, ये जो ए बी सी डी आपने पढ़ा होगा, छोटा लेटर हो या फिर बड़ा लेटर कोनो भी हो, ठीक है। तो ए बी सी ये जो होता है ये ही आपका चर होता है, ठीक है। और अंक, ठीक है, अंक में अ है और अचर में भी अ है। तो आपको समझ जाना है कि जहाँ पर भी अ आ जाए समझ जाना है कि आपको वहाँ पर गिनती की बात करें, ठीक है। एक दो तीन इस तरीके से जो भी गिनती हो, ठीक है, वो प्लस में हो रूट में हो, बस गिनती होना चाहिए, वो आपका क्या है, अचर होता है, ठीक है। उसी तरीके से अब आ जाइए इसमें, इसमें कह रहा है कि कौन कौन व्यंजक जो है एक चर में बहुपद है, ठीक है। तो देखिए इसमें देखिए चर की बात कर रहा है ना, तो हम चर पर ध्यान देंगे। तो यहाँ पर क्या है, यक्स है, यहाँ भी यक्स है, और यक्स के अलावा इसमें और कुछ भी और कोई भी चर नहीं है, ठीक। तो ये क्या है, ये आपका एक चर में बहुपद है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक चर में बहुपद, एक चर में बहुपद, ठीक है। अब कारण भी अगर आपको बताना होगा तो सिंपल कारण इसमें लिख देना है कि यक्स के अतिरिक्त इसमें और कोई भी चर नहीं है, ठीक है। चर की बात कर रहे हैं तो x के अलावा और कोनो चर नहीं है, इसलिए यह क्या है, ये एक चर में बहुपद है, ठीक। कारण खुद ही लिख लीजिएगा, कोनो दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए इसमें y के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये भी आपका एक चर में बहुपद है, है, ठीक है। और कारण आप लिख लीजिएगा कि y चर के अलावा इसमें और कुछ भी नहीं है। अब इसमें देखिए ये जो आपका चर है, ठीक है, ये रूट में है, ठीक है। अब अगर आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कोई भी चर अगर रूट में है, इस रूट का मतलब क्या होता है कि इस ये जो t है रूट में है, तो इसको हम इस तरीके से t की घात में एक बटा दो इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, घात इसका क्या है, आधा है, एक बटा दो मतलब आधा। और जिस चर का घात पूर्ण न हो वो आपका क्या होता है, वो बहुपद नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका बहुपद नहीं है, ठीक, बहुपद ठीक है, क्यों बहुपद नहीं है, तो यहाँ पर कारण भी बताना है, तो कारण लिख देंगे क्योंकि इसका घात पूर्ण नहीं है। ठीक है, ये घात क्या है, आधा है। अगर घात एक होता है या फिर दो होता, तीन होता, पाँच होता, तो ये क्या होता है, ये बहुपद होता। लेकिन क्या है, ये रूट में टी है, इसलिए क्या है, ये आपका बहुपद नहीं है। इजीली क्लियर हो गया। अब यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर जैसे ये y है, ये भी आपका क्या है, पूर्ण नहीं है। ठीक है, अब देखिए कैसे पूर्ण नहीं है, मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि दो बटे में y है, ठीक, इसी चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एक बटे में y और ये वाला दो गुणे में हम इस तरीके से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। अब इसको एक बटा जो y है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक, कोई भी चीज़ अगर बटे में हो तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, y है, y की घात में क्या है, जहाँ पर कोई घात नहीं होता मतलब एक होता है, तो इसको हम जब बटे से हटाएंगे तो ये माइनस का एक लग जाएगा। ठीक, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, इसका भी घात क्या है, माइनस में है, पूर्ण नहीं है, एक नहीं है, ठीक है, या फिर दो चार छः ऐसा कुछ भी नहीं है, तो इसलिए ये क्या है, बहुपद नहीं है। ठीक है, बहुपद नहीं है। कारण बताना कि क्यों बहुपद नहीं है, तो लिख देंगे कि इसका घात पूर्ण नहीं है। ठीक, अब यहाँ पर देखिए, ये अब क्या है, x की घात में दस है, y की घात में तीन है, t की घात में पचास है। ठीक, अब इसमें देखिए ये एक बहुपद तो है लेकिन एक चर में बहुपद नहीं है। ठीक है, क्योंकि देखिए ये वाला चर अलग है, ये वाला चर अलग है, ये वाला चर अलग है। ठीक, तो हम इसमें क्या लिखेंगे, एक चर में बहुपद नहीं है, नहीं है। ठीक है, बहुपद तो है लेकिन एक चर में नहीं है। बस सिंपल आपका पहला क्वेश्चन खत्म हो गया। दूसरा में आइए देखते हैं। तो दूसरा कह रहा है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक में एक्स स्क्वायर का गुणांक लिखिए। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि जो एक्स स्क्वायर के साथ में गुणा कर रहा है उसी को आपको बताना है। ठीक, तो देख लेते हैं पहला वाला क्वेश्चन में। तो पहला वाला क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर के साथ में कोई भी गुणा नहीं कर रहा है। ठीक, तो जहाँ पर कुछ नहीं होता है वहाँ पर एक होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा एक। ठीक, अब इसमें एक्स स्क्वायर के साथ में कौन गुणा करे, तो कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पर माइनस लगा हुआ है, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा माइनस का एक। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर क्या है, एक्स स्क्वायर के साथ में पाई बाई टू गुणा कर रहा है, तो सिंपल इसका आंसर हो जाएगा पाई बाई टू। ठीक, यहाँ पर आ जाइए यक्स स्क्वायर। ठीक है, तो हमने क्वेश्चन में ही कुछ मिस्टेक कर दिया है क्या, एक मिनट गाइस, क्वेश्चन को हम थोड़ा सा मिला लें। तो इसमें आपका केवल यक्स ही है, ठीक है, मिस्टेक नहीं है। तो इसमें आपका, इसमें तो स्क्वायर पूछ रहा है लेकिन इसमें स्क्वायर है या नहीं है, तो आंसर इसका हो जाएगा जीरो, सिंपल आपका खत्म। ठीक है, अगला देखिए, अब इसमें कह रहा है कि 35 घात के द्विपद तथा 100 घात के एक पद का एक एक उदाहरण दीजिए, ठीक। तो द्विपद ठीक है करते हैं, कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, बस उसके घात में 35 होना चाहिए, ठीक, तो और उसका दो पद होना चाहिए, ठीक है। तो हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो जैसे कि एक एक हमें बताना है तो फर्स्ट नंबर हम लिख देते हैं कि 35 घात में होना चाहिए, तो हम क्या लिख दें, चलिए हम रूट में सात ले लेते हैं, हम रैंडमली ले रहे हैं, आप यहाँ पर मन करे तो केवल पाँच ले लीजिए, केवल तीन ले लीजिए, ठीक है। रूट में सात और एक्स वाई जेड जो मन करे वो लीजिए, चलिए हम वाई ले लेते हैं, ठीक है, और घात में पैंतीस, ठीक, दो पद लिखना है तो एक और साथ में ले लीजिए, चलिए पाँच ले लेते हैं, बस क्लियर हो गया। तो घात में पैंतीस है, दो पद भी है, ठीक है, ये दोनों मिल करके एक पद बनते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि यहाँ पर दो है तो दो, ये दो पद हो गया, ऐसा नहीं है, ये और ये दोनों मिल करके दो पद हुआ, ठीक है। और दूसरा में सौ होना चाहिए, ठीक है, तो दूसरा में सौ होना चाहिए तो क्या ले लें, तो चलिए बीस ले लेते हैं, और इसमें क्या, चलिए जेड ले लेते हैं और घात में सौ लगाते हैं, ठीक। एक पद की बात कर रहे हैं, सौ की घात में एक पद ही, एक पद हो गया, सिंपल आपका आंसर। तो कुछ भी ले सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक। यहाँ पर जरूरी नहीं है कि रूटे में लीजिए, मन करे तो यहाँ पर आप बीस ले लीजिए, तीस ले लीजिए, पचास लीजिए, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक, अनंत आप ले सकते हैं। आ जाइए चौथा नंबर में क्वेश्चन का हल करते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक की घात लिखिए, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही इजी है, ठीक। जब कभी भी कहे कि इसका घात लिखिए तो देखेंगे कि इस बहुपद में सबसे बड़ी घात कौन सा है, तो यहाँ पर तीन है, तो सिंपल इसका जो आंसर होगा वो तीन हो जाएगा। इसमें आपका सबसे बड़ा घात कौन है, तो घात केवल यही वाला ही है, तो इसका जो आंसर है आपका वो दो हो जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप माइनस लगा दीजिएगा, हमें केवल घात से मतलब है। अब इसका आंसर आइए, इसमें चर पर हमें देखना है, ठीक है, जो हमारा चर है, अचर से हमें मतलब नहीं है, ठीक, हमें केवल चर पर देखना है। तो टी पर कितना घात लगा है, तो कोई घात नहीं लगा है, मतलब कि एक है, ये ये माइनस नहीं है, ये बराबर है, ठीक है। अब आइए यहाँ पर तो चर है ये नहीं है, तो जब चर नहीं है केवल तीन पर हम कितना बताएं, तो ठीक है, जब चरे नहीं है तो फिर हम घात कहाँ से लाएंगे, तो इसका जीरो हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब आइए इस प्रश्नावली का लास्ट प्रश्न है, इसमें कह रहा है कि बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में कौन-कौन बहुपद रैखिक है, कौन-कौन द्विघाती है और कौन-कौन त्रिघाती है, ठीक। तो सिंपल आपको ये चीज़ पता रखना है कि जिसके घात में कुछ नहीं है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि x प्लस में पाँच, ठीक, अब इसके चर के घात में कुछ नहीं है तो ये आपका रैखिक होगा, ठीक, मान लीजिए दिया है x की घात में दो प्लस में पाँच, तो ये आपका द्विघाती होगा। ठीक, यही दिया है x की घात में तीन प्लस में पाँच, तो ये आपका त्रिघाती होगा। क्लियर हुआ? अब आइए फटाफट इसमें देख लेते हैं। दो दिया है तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा द्विघाती, द्विघाती। ठीक, इसके आंसर में चर है, घात में तीन है, त्रिघाती। इसमें आ जाइए, घात में दो है, द्विघाती। ठीक, इसमें आ जाइए, घात में कुछ नहीं है तो ये आपका रैखिक। ठीक है, इसमें घात में दो है तो द्विघाती। ठीक है, इसमें घात में तीन है, त्रिघाती। इसमें घात में कुछ नहीं है, रैखिक है। बस आपका पूरा प्रश्नावली खत्म। बहुत ही आसान प्रश्नावली था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग अगला प्रश्नावली हल करेंगे। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।